Hello friends, welcome to E classes. मैं आज आपको बताऊंगा surface area and Volume का आगे जो 2D फिगर्स हम पढ़ने वाले हैं वो समझते हैं। तो उन 2D फिगर्स में हम क्या-क्या पढ़ेंगे। सबसे पहले Area जो हमने समझा था वो Area था लेंथ इंटू लेंथ, यानी मीटर Square. दो डायमेंशन आए थे इसमें, एक डायमेंशन ये रहा, एक डायमेंशन ये रहा। तो मैक्सिमम दो डायमेंशन तक की चीज़ें निकालेंगे। एक डायमेंशन में हम सिर्फ लेंथ के बारे में जान सकते हैं, लेंथ निकाल सकते हैं किसी भी चीज़ की, ठीक है। तो जैसे अगर मैं एक एग्जांपल लूँ Square का, ठीक है, यहाँ पे एक एग्जांपल मैं Square का लिया, ठीक है। यहाँ पे आपका ये एक डायमेंशन है जो कि लेंथ है, कोई सी भी हो सकती है, और एक डायमेंशन ये है दूसरे डायरेक्शन में जो कि 90 डिग्री पे होता है, ये भी लेंथ है। तो यहाँ पे हम क्या-क्या कैलकुलेट कर सकते हैं, लेंथ निकाल सकते हैं, तो लेंथ हमें गिवन है एल, ठीक है। सेकेंड थिंग, हम इसकी, इसकी लेंथ निकाल सकते हैं जिसे हम बाउंड्री बोलते हैं। तो बाउंड्री को हम यहाँ पे मैथ्स में कहते हैं, जो बाउंड्री का सम होता है, मतलब सारी लेंथ्स को जोड़ दो, वो Perimeter कहलाता है। क्या कहलाता है? Perimeter. आ गई बात समझ में। नेक्स्ट थिंग आती है उसके बाद, यहाँ से हम डायगोनल की लेंथ निकाल सकते हैं। डायगोनल क्या होगा, तो 90 के सामने एच होता है, तो पाइथागोरस लगा सकते हो आप, H Square equal to P Square plus B Square, ठीक है। तो यहाँ पे हमें Length of diagonal निकालना है, ठीक है, Length of diagonal शॉर्ट में लिख दे रहा हूँ मैं। आ गई बात समझ में। लास्ट चीज़ जो बचती है आपकी वो क्या बचती है, Area, ठीक है। तो Area आपने क्या निकालना है, Area लेंथ इंटू लेंथ निकालना है। तो मतलब हम यहाँ पे क्या क्या चीज़ें पढ़ेंगे, एक तो हम Perimeter पढ़ेंगे, Length of diagonal पढ़ेंगे, Area पढ़ेंगे, ये तीन चीज़ तो पढ़नी है हमने, और कुछ होगा तो और नेक्स्ट उसमें देख लेंगे। तो कौन-कौन से फिगर हैं जिनके बारे में हमने समझना है वो देख लीजिए। तो 2D फिगर्स के अंदर आपका Square आता है, तो Square सबसे पहले Square बना लेते हैं हम यहाँ पे, जिससे कि आपको क्लियरली समझ आ जाए। ये Square मैंने मान लिया, ठीक है। अब Square में यहाँ पे जो भी साइड होगी वो, जैसे ये साइड मैंने ए मान ली, ठीक है, ये साइड मैंने ए मान ली। उसके नेक्स्ट थिंग हम समझेंगे कि Square में चारों साइड होती हैं बराबर, यानी ये चारों साइड बराबर हो गई, तो ये भी आपकी ए हो जाएगी और ये भी आपकी ए हो जाएगी और ये भी आपकी ए हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ से हमें सबसे पहले लेंथ समझ आ गई। अब इसमें डायगोनल की लेंथ निकालेंगे, डायगोनल लेंथ, ठीक है। शॉर्ट में यहाँ पे डॉट लगा के मैं लिख दे रहा हूँ, जगह नहीं है क्योंकि यहाँ पे। यहाँ से हम इस वाले डायगोनल की लेंथ निकाल रहे हैं और डायगोनल Square में इक्वल होते हैं, तो ये ए है, ये भी ए है, तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका रूट टू ए पाइथागोरस लगाने के बाद। मैंने कैसे समझा, मैंने ऐसे समझा कि मैंने इसे वन माना, इसे वन माना, तो ये कितना आएगा, वन वन टू हो गया, और टू का Square रूट रूट टू। जब ये वन पे रूट टू दे रहा है तो ए पे कितना देगा, तो वन पे वैल्यू निकालते हैं। जैसे हम कोई भी चीज़ कहते हैं, हमें एक रुपये का कुछ भी बता दो या फिर एक किलो का बता दो या एक क्वांटिटी कुछ भी निकालते हैं, तो उसमें सिर्फ मल्टीप्लाई कर देते हैं। यहाँ पे एक ही मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो रूट टू में भी एक ही मल्टीप्लाई हो गई, ठीक है। आपको समझ आ गया होगा। तो डायगोनल की लेंथ आपने निकाल ली।
ठीक, अब उसके बाद हम Perimeter निकालते हैं। तो Perimeter क्या होता है, Perimeter होगा यहाँ से बाउंड्री का सम, तो A plus A plus A plus A यानी फोर ए हो गए। चार बार ए को जोड़ा तो चार ए हो गया, Perimeter आ गया। Area देखते हैं, Area क्या होता है। Area होता है दोनों लेंथ की गुना कर दो, तो Area दोनों लेंथ की गुना करा तो यानी ए Square आपका Area आ गया। समझ आ गया आपको यहाँ तक। चलिए नेक्स्ट करते हैं। अगर कोई भी डाउट एंड क्वेरी होता है तो कमेंट बॉक्स में टाइप कर दिया करो आप, जिससे कि हम आपको बता पाएँ। और हम चाहते हैं जल्दी से जल्दी हमारी लाइव क्लासेस आने लगें आपके लिए, जिससे कि आप लोग समझ पाएँ। ठीक है, चलिए नेक्स्ट इस चीज़ समझते हैं इसमें क्या क्या है। तो नेक्स्ट है आपका Rectangle. तो Rectangle बना लेते हैं यहाँ से हम। ये मैंने Rectangle बना लिया, ठीक है। यहाँ पे ध्यान से समझेंगे, ये आपका डायगोनल है। तो Rectangle के अंदर 90 के सामने जो डायगोनल है वो कैसे निकालेंगे, यहाँ पे दो वेरिएबल है, मतलब एक तो ये वाली अलग है लंबाई, इसमें आप आमने सामने की भुजाएँ बराबर होती है, ठीक है, आमने सामने की बराबर होती है, ये ध्यान रखना है आपने। ये वाली इसके बराबर है और ये वाली इसके बराबर है, ठीक है। तो ये लंबाई होती है और ये चौड़ाई नाम दे दिया जाता है, अलग अलग है, दो दो वेरिएबल दिखा दिए बस, और कुछ नहीं है, है तो दोनों लेंथ ही, ठीक है। तो सबसे पहले डायगोनल की लेंथ ही देखते हैं। तो डायगोनल की लेंथ जब निकालेंगे तो यहाँ पे पाइथागोरस लगेगा, यहाँ पे ये एच निकालना है, तो H square equal to P square plus B square से आप निकालेंगे यहाँ फिर से, ठीक है। तो ध्यान रखना जब यहाँ वैल्यू पुट कर दोगे तो एच की value under root P square B square आ जाएगा, यानी L square plus B square आपका अंडर रूट में आ जाएगा, ठीक है। ये डायगोनल की लेंथ हो गई। सेकेंड थिंग, इसमें अब हम, हम समझेंगे, जैसे हमने Perimeter निकाला था वहाँ पे, तो Perimeter यहाँ भी निकालेंगे। तो देखिए ये लेंथ है तो ये भी लेंथ है, और ये ब्रेथ है तो ये भी ब्रेथ है। तो length plus breadth plus length plus breadth, एक तरफ से जोड़ते हुए चले गए हम चारों को। तो दो तो आपके पास लेंथ आ गई और दो आपके पास ब्रेथ आ गई, तो दो कॉमन आने के बाद ये लेंथ हो गया और ये ब्रेथ हो गया, यानी इसका Perimeter जो होगा वो ये आ जाएगा। आ गई बात समझ में। आपने डायगोनल की लेंथ निकाल ली, Perimeter निकाल लिया। Area क्या होता है, Area होता है दो परपेंडिकुलर लेंथ की गुना कर दो, यानी एल इंटू बी कर दो आप, तो यहाँ पे आपका Area भी आपका आ गया। समझ आ गया आपको, क्लियर है। यहाँ पे फॉर्मूले आप करते जाइए, जो भी डाउट एंड क्वेरी हो पूछ सकते हैं, और इनको साथ के साथ पॉज करके उतारते रहिए आप, ठीक है। बाद में नोट्स प्रोवाइड करा दूँगा मैं, ठीक है। अगर आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में क्या कि नोट दे दो तो हम प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है। क्लियर करता हूँ मैं इसे। नेक्स्ट फिगर करते हैं अब। नेक्स्ट फिगर में है आपका Rhombus. अब सबसे पहले Rhombus की शेप समझ लें, Rhombus कैसा होता है। तो Rhombus आपका यहाँ पे ये रहा, ठीक है। तो Rhombus कुछ इस टाइप का होता है, ठीक है, जिसमें ये वाली साइड जो है अपोजिट साइड पैरेलल होती है, ठीक है, और इसके अंदर चारों साइड जो है वो बराबर होंगे। मतलब क्या है कि अगर इसकी साइड की लेंथ ए है तो ये भी ए होगा, ये भी ए होगा, ये भी ए होगा।
बस यहाँ पे ये जो एंगल होता है वो 90 डिग्री नहीं होता, अगर ये 90 हो जाता तो ये Square ही हो जाता है एक तरीके से, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम वही चीज़ें करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे इसके डायगोनल के बारे में समझ लें। तो डायगोनल जो होते हैं Rhombus के वो 90 डिग्री पे काटते हैं एक दूसरे को। कितने पे काटते हैं? 90 डिग्री पे, ठीक है। तो ध्यान आपने ये रखना है कि मेरे पास sides of the rhombus given है, तो Perimeter ऑफ द Rhombus कितना हो जाएगा, A plus A plus A plus A यानी फोर ए, ठीक है। तो फोर ए आपका आ गया, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट थिंग इसमें आ जाती है आपकी, आपको समझना होगा Perimeter हो गया, Area क्या होता है। तो Area के लिए हमारे पास दो तरीके हैं, या तो ये डायगोनल परपेंडिकुलर है एक दूसरे के 90 डिग्री पे, मैंने कहा था दो डायमेंशन परपेंडिकुलर होंगे तो हम Area निकाल सकते हैं दोनों की गुना करके। तो एक डायगोनल को डी वन नाम दे दिया, दूसरे को डी टू दे दिया। तो जब इन डायगोनल की गुना करी तो ये एक इधर से Square बन जाएगा पूरा और एक इधर से बन जाएगा, तो उसे आधा भी करना पड़ेगा। मतलब ये Rhombus का Area आएगा half into D one into D two. जब मैं आपको सिंपल Triangle का फॉर्मूला बताऊंगा किस तरीके से Triangle होता है, जब आप समझेंगे, जैसे उसमें half into base into height कर देते हैं आप, ठीक है। तो ये बेस और हाइट जब होती है जब बेस और हाइट के बीच में दोनों में परपेंडिकुलर साइन होता है, ठीक है। नहीं तो फिर हमें क्या करना होता है वो आपको क्लियरली जब समझा दिया जाएगा, जब थोड़ा सा आप ट्रिग्नोमेट्री समझ लेंगे, ठीक है, ट्रिग्नोमेट्री समझ लेंगे, क्लियर है। अभी फ़िलहाल हमारे पास यहाँ पे Rhombus का Area निकला, Perimeter निकला, ठीक है, समझ आ गया। इसका दूसरा फॉर्मूला क्या बना सकते हो आप कि यहाँ से परपेंडिकुलर ड्रॉन कर लो आप, ठीक है। तो बेस इंटू हाइट भी हम कर सकते हैं, पर ये इस हाइट की वैल्यू पता होनी चाहिए आपको, ठीक है, तब भी आप निकाल सकते हो, ठीक, जैसा कि पैरेललोग्राम में अभी करेंगे। तो मैं इसे क्लियर कर देता हूँ। जो अब आपका नेक्स्ट फिगर है वो है आपका पैरेललोग्राम। तो पैरेललोग्राम के अंदर क्या है, तो पैरेललोग्राम बना लेते हैं। यहाँ पे छूट गया, यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं इसे। ये पैरेललोग्राम मैंने बना दिया, ठीक है। अब यहाँ पे क्या क्या चीज़ें दे रखी हैं वो समझ ले। यहाँ पे अपोजिट साइड बराबर होती है, ठीक है, और पैरेलल भी होती है। मतलब अगर इसकी कुछ लंबाई है तो वो लंबाई इसकी भी होगी, अगर इसकी कुछ ये चौड़ाई है, ठीक है, तो इसकी भी कुछ चौड़ाई होगी, ठीक है, समझ आ गया। अब आपने क्या देखना है यहाँ पे, Perimeter क्या होगा, Area क्या होगा, तो यहाँ पे Perimeter सेम ऐसे टू एल प्लस बी हो जाएगा, दो लंबाई दो चौड़ाई, ये Perimeter हो गया। Perimeter में से बाउंड्री का सम होता है, ध्यान से समझ लीजिएगा, कुछ भी नहीं है, इन सबको जोड़ दो, बाउंड्री का सम आ जाएगा आपका Perimeter, ठीक है। नेक्स्ट थिंग, इसके अंदर क्या है, अपने Area निकालना है। तो Area निकालने के लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पे 90 डिग्री तो कोई एंगल है नहीं, तो 90 ड्रॉ करने के लिए यहाँ पे 90 परपेंडिकुलर ड्रॉ करना पड़ेगा, ठीक है। और इसकी मैंने हाइट मान ली एच, तो यहाँ पे जो Area होता है वो होता है जिस पे परपेंडिकुलर पड़ा है ना, वो कहलाता है बेस, ठीक है। जिस पे परपेंडिकुलर पड़ा है उसे कहते हैं बेस, और जो परपेंडिकुलर की लेंथ है उसे कहते हैं हाइट। तो बेस इंटू हाइट, यहाँ पे फिगर के अंदर हमने बेस किसको लिया है, एल को लिया है, क्योंकि एल पे परपेंडिकुलर ड्रॉन है, यहाँ से दिख रहा होगा आपको ये वाला जो परपेंडिकुलर है एल पे है, ठीक है। अब इसकी हाइट क्या है, हाइट है एच, यानी Area इंटू जो Area आया इसका एल इंटू एच आ गया, ठीक है। Perimeter निकाल लिया आपने, Area निकाल लिया, आ गई बात समझ में, क्लियर है यहाँ तक। अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं, ये सब तो हम ज्योमेट्री में पढ़ेंगे, ठीक है। आ गई बात समझ में। नेक्स्ट करते हैं Circle, तो इसे क्लियर करता हूँ मैं यहाँ से। तो नेक्स्ट टॉपिक आया आपका Circle, तो Circle बना लेते हैं यहाँ पे हम एक, तो ध्यान से समझेंगे। ये Circle ड्रॉ कर लिया मैंने, ठीक है। इस Circle के अंदर क्या क्या है, ये डिपेंड करता है सिर्फ सेंटर से, जो सेंटर है आपका वहाँ से खींची हुई लेंथ, यानी जो आपकी रेडियस कहलाती है, क्या कहलाती है, रेडियस। इसे मैं आर से डिनोट कर रहा हूँ रेडियस को। बस एक यही वेरिएबल है जिस पे पूरा का पूरा Circle ड्रॉन होता है, इसी से दोनों फॉर्मूले निकलेंगे। एक तो इसका लेंथ का निकलेगा, ये जो लेंथ है जिसे हम यहाँ पे सर्कमफ्रेंस के नाम से कहते हैं, Perimeter नहीं बोलते क्योंकि सर्कुलर है, सर्कमफ्रेंस हो गया। तो ये आता है टू पाई आर, ठीक है, समझ आ गया। सेकेंड थिंग, इसका Area जो कहते हैं वो Area होता है आपका pi R square, pi R square, ठीक है। सर्कमफ्रेंस पता चल गया आपको, Area भी पता चल गया। अब इसके अंदर क्या क्या चीज़ें और हो सकती हैं, और ये हो सकती हैं कि ये 90 डिग्री पे है, सेक्टर है, ये है वो है, सब कुछ आप पढ़ चुके हैं चैप्टर नंबर 12 में। तो यहाँ पे जितनी ज़रूरत है हम वही करते हैं, ठीक है, समझ आ गया आपको। तो इसे क्लियर करते हैं। Circle के बाद नेक्स्ट टॉपिक अगले पेज पे है Triangle, तो उसको Triangle को मैं यहीं बना देता हूँ, आप समझ लेंगे ध्यान से। तो Triangle में क्या क्या चीज़ें हैं, Triangle यहाँ पे मैंने 90 डिग्री वाला ही बनाया है, आप वैसा भी समझ सकते हो। मान लो एक Triangle मैं यहाँ पे वैसा भी बना देता हूँ, तो ये मेरा एक Triangle ये भी हो गया, ठीक है, क्लियर। तो यहाँ पे देखिए 90 डिग्री पहले से है, ठीक है, दो बेस और हाइट 90 डिग्री, यहाँ कोई 90 नहीं है तो यहाँ ड्रॉ करना पड़ता है। आ गई बात समझ में, यानी यहाँ इसकी एच की वैल्यू दी जाती है, ये एच है ही और ये बेस है, और ये किस जिस पे भी पड़ता है 90 डिग्री वो बेस है, ठीक है। तो यहाँ पे जो फॉर्मूला बनेगा Area का वो क्या बनेगा, half into base into height, ठीक है, समझ आ गया आपको, ये Area का फॉर्मूला है, ठीक है।
और यहाँ से ये आपका 90 डिग्री के सामने एच होता है, एच की वैल्यू भी निकलवा सकता है, यानी इसकी वैल्यू निकलवा सकता है, यानी पाइथागोरस आप लगा दोगे, ठीक है। कोई भी दिक्कत डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में टाइप करें। यहाँ तक कि अभी तक मैंने आपको 2D फिगर के सबका फॉर्मूले वगैरह सब कुछ करा दिए, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, हमारे E classes फैमिली का हिस्सा बने।